हेलो मेरे प्यारे बच्चो, तो आज क्या लाई है संपर्गदी दिया आपके लिए? आज का खेल है परचाईयों वाला खेल. बच्चो, इस खेल में मैं आपको हर बार पाँच कार्ड्स दिखाऊंगी. जब ये कार्ड्स पल्टेंगे, तो आपको इन में एक जानवर और उसकी चार परचाईयों दिखाई देंगी. अब आपका चैलेंज ये है कि आपको उन में से उस जानवर की सही परचाई पहचाननी है. तो सबको समझ में आ गया ना? तो चलो शुरू करते हैं. इन कार्ड्स को पलटने के लिए मेरे साथ कहो, कौन सी है मेरी परचाई? जल्दी बूजो मेरे भाई. देखो, ध्यान से देखो. आपको सही परचाई को पहचानना है. बहुत अच्छे! इस बार तो आपने परचाई को पहचान ही लिया होगा. तो चलो, अब अगले कार्ड्स का सेट देखते हैं. अरे, यह तो गुलाबी रंग का एक पक्षी है. और हैं उसकी चार परचाईयां. आपको सही परचाई को पहचानना है. देखो, ध्यान से देखो. इनके सर में कोई अंतर तो नहीं? या पैरों में कोई अंतर है? ध्यान से देखो. पैरों कौन सी परचाई इस पक्षी से मिलती है? शाब बाश बच्चों! अब फिर से मेरे साथ इस नए कार्ड के सेट को पलटते हैं. तो बोलो, कौन सी है मेरी परचाई? जल्दी पूजो मेरे पाई. अरे, इस बार के कार्ड में तो मचली निकल कर आई है. बस उसकी सही परचाई पहचाननी है. तो करना क्या है? कि मचली के एक-एक हिस्से को मिलाना है. उसकी पूच देखो, उसके पंक देखो, और फिर सही परचाई को पहचान लो. अरे, वाह, बच्चो, बहुत खूँ. तो अब बारी आई है अगले कार्ड की. याद है ना, कि क्या बोलना है? अब बूजो बूजो और इस चीडिया की सही परचाई को ढूण निकालो. पैरों को मिलाना है. सर को मिलाना है. अब तो आपको पहचानना आ ही गया हुगा. बस एक-एक हिस्से को ध्यान से मिलाना है. तो आयाना इस खेल में मजा. अगर आपको अपने उत्तरों को जाचना है, तो अपने अध्यापक या अध्यापिका की मदद ले सकते हैं. ठीक है बच्चो? बाई बाई!